मेरे प्यारे दोस्तों, आज का ये वीडियो वीडियो कम है, लेकिन हमारे प्यारे सभी स्टूडेंट्स के लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट सजेशन है और इस सजेशन को अगर आप मान लेते हैं तो आपकी एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम दूर होने वाली है। इसलिए हमारे साथ इस वीडियो में बने रहें शुरुआत से लेकर अंत तक। मैं हूं AMIT KAKKAR और आप देख रहे हैं चैनल AMIT KAKKAR SPEAKS। दोस्तों, आज मैं आपको बताने की कोशिश कर रहा हूं यहां पर कि हमारे बच्चे जब अपने बेसिक कंसेप्ट्स को पढ़ लेते हैं, कोई भी अच्छा टीचर जब उन्हें पढ़ा देता है वो कंसेप्ट, चाहे वो कंसेप्ट स्कूल में पढ़ाए गए हों या कोई उनका पर्सनल ट्यूटर हो या उन वो बच्चे किसी कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन की बहुत अच्छे इंस्टीट्यूट में प्रिपरेशन कर रहे हों, तो नो डाउट उन्हें बड़े अच्छे से कंसेप्ट पढ़ा दिए गए हैं। अच्छा, ड्यूरिंग द कंसेप्ट उनको कुछ क्वेश्चंस भी solve करवाए जाते हैं जिससे बच्चों को एक प्रैक्टिस डेवलप हो, एक कॉन्फिडेंस डेवलप हो कि यस अब अब क्वेश्चन solve करने में सक्षम है। लेकिन फिर भी वो एक बात को बहुत जबरदस्त तरीके से फेस करते हैं और 99.99% स्टूडेंट्स इस चीज़ को फेस करते हैं कि जब उनका कंसेप्ट क्लियर हो जाता है और वो क्वेश्चंस लगाने की कोशिश करते हैं from different books, from practice books, from work books, from worksheet, जो भी मटेरियल उनको मिलता है कि भाई आप क्वेश्चन प्रैक्टिस करिए कंसेप्ट क्लियर हो जाने के बाद, नो डाउट जब कंसेप्ट क्लियर होगा तभी वो लगाएंगे, लेकिन जब वो लगाने की प्रैक्टिस करते हैं तो जिस टाइप के क्वेश्चंस उन्होंने करे होते हैं वो क्वेश्चंस उनसे स्ट्रीम अलाइंड तरीके से निकल जाते हैं, कोई ट्रबल नहीं आती, क्योंकि उन्हें लगता है अरे वाह इसी टाइप का क्वेश्चन तो हमें टीचर ने पढ़ाया था, ये तो हम 2 सेकंड में solve कर लेंगे, और वो कर भी लेते हैं। लेकिन मजा तब आता है माय डियर जब उनको एक अनसीन क्वेश्चन, मतलब एक ऐसा क्वेश्चन जो पहली बार वो देख रहे हैं, उस टाइप का क्वेश्चन क्लास में solve नहीं हुआ, हालांकि फंडामेंटल कवर हो गया है, टॉपिक खत्म हो गया है, चैप्टर फिनिश हो गया है, लेकिन उस टाइप का क्वेश्चन वो उनके लिए एक बिल्कुल ब्रांड न्यू क्वेश्चन है, एक अनसीन टाइप का क्वेश्चन है, और जब वो उसे solve करने की कोशिश करते हैं तो मेजॉरिटी ऑफ द स्टूडेंट्स का उस क्वेश्चन में डाउट आ जाता है। और हर जगह किसी भी एग्जामिनेशन में, चाहे वो आपके बोर्ड एग्जामिनेशन हो, चाहे वो 9th 10th 11th 12th के बोर्ड एग्जामिनेशन हो, या आप किसी कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन के लिए प्रिपेयर कर रहे हो उनका एग्जामिनेशन हो, या कोई एंट्रेंस एग्जामिनेशन हो, 30% क्वेश्चन बिल्कुल ब्रांड न्यू पूछे जाते हैं। तो बच्चे हमसे बोलते हैं सर इतना बढ़िया पढ़ने के बाद भी जब एक नया क्वेश्चन आता है तो उस पर हमारा अटैक डेवलप नहीं हो पाता और वो क्वेश्चन हमारा एक डाउट के फॉर्म में जनरेट हो जाता है और हम टीचर को अप्रोच करने लगते हैं कि वो हमारा डाउट किसी तरह से solve हो जाए। लेकिन ये राइट स्ट्रेटजी नहीं है। अगर आप चाहते हो कि आप एक नए क्वेश्चन पर अटैक डेवलप कर पाओ, कंसेप्ट क्लियर होने के बाद एक नया क्वेश्चन जो आप पहली बार देख रहे हो वो आप solve करने में सक्षम हो पाओ, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट हमारा जो सजेशन है इस वीडियो के माध्यम से, उसको जरूर अच्छे से सुनिएगा। उसके लिए सबसे पहले आपको ये बात देखनी है कि जब आप किसी नए क्वेश्चन पे अटैक करना चाहते हैं तो देखिए कितना बढ़िया मैंने आपको लिखा है, एक न्यू और अनसीन क्वेश्चन को solve करने की ताकत हम कैसे डेवलप करें अपनी बॉडी में। तो उसके लिए सबसे पहला पॉइंट जो यहां पर पिक्चर में आता है वो पॉइंट आता है कि how many attempts, how many self attempts, किसी भी बच्चे को कम से कम कितने सेल्फ अटेम्प्ट देने चाहिए before reaching to the teacher. मतलब हमारा एक डाउट आया और हमने तुरंत टीचर से solve करवा लिया, तो हमारा दिमाग कहां चला? तो वो क्वेश्चन एक तरह से फिर आपके लिए वही क्वेश्चन हो गया जैसे टीचर एक क्लास में क्वेश्चन कराता है।
लेकिन अगर हम इस चीज को थोड़ा सा रिस्ट्रिक्ट कर लें कि हमारे दिमाग में डाउट आया है, let that doubt be there in our mind, हम तुरंत टीचर को अप्रोच नहीं करेंगे उसके लिए। हम पहले अपने कुछ सेल्फ अटेम्प्ट्स देंगे, तो कितने वो self attempts, how many self attempt हमको अपने देने हैं to clear our own doubts. मैं जो स्ट्रेटेजी बता रहा हूं, इस चीज का आंसर जो आने वाला है, जो मैं आपको बताने वाला हूं अगले एक मिनट के अंदर, उस चीज को जरूर फॉलो करना मेरे प्यारे दोस्तों, और आप देखोगे 90% ये प्रॉब्लम आपकी solve हो जाएगी। हाँ, 10% जो एसेंशियल Doubts बचेंगे उसके बाद उसके लिए टीचर आपके पास विराजमान है। आप जब भी उनसे मिलते हो किसी भी माध्यम से, चाहे वो ऑफलाइन हो या ऑनलाइन हो, आप उनसे पूछ सकते हो। लेकिन राइट आंसर जो इस चीज का है कि कितने हमें सेल्फ अटेम्प्ट देने हैं, टीचर से उस डाउट का सोल्यूशन पूछने से पहले हमें अपने कितने प्रयास करने हैं उसको solve करने के, तो बच्चों उसका आंसर है तीन attempts. There should be three attempts my dear जो आपकी साइड से देने हैं। लेकिन कैसे देने हैं इसके बारे में बहुत ध्यान से सुनिएगा। देखिए होता क्या है, जब हम कोई क्वेश्चन solve कर रहे होते हैं और उसमें हमारा डाउट आता है, तो हमारा जो माइंड होता है ना वो यूनी डायरेक्शनल हो जाता है। हम एक ही दिशा में सोच रहे होते हैं। हो सकता है वो उस दिशा से प्रॉब्लम ना solve हो, उसको solve करने की कोई दूसरी इधर उधर की टेक्निक हो। कंसेप्ट सेम है, कंसेप्ट तो आप पढ़ चुके हो, लेकिन उसको अप्लाई करने में आपका दिमाग यूनी डायरेक्शनल हो जाता है। और जब यूनी डायरेक्शनल होता है तो आप उसमें घंटों के घंटों तबाह कर देते हो, और वो पांच मिनट का क्वेश्चन या दो मिनट का सोल्यूशन होने वाला था उसका, या तीन मिनट में सोल्यूशन होने वाला था, आपका घंटा भी बर्बाद हो जाता है, दो घंटे बर्बाद हो जाते हैं और वो डाउट solve नहीं होता। तो मैं आपको एक छोटी सी टेक्निक बता रहा हूं कि ये तीन अटेम्प्ट आपको कैसे देने हैं उस डाउट को solve करने में। पहली बार तो जब आप डाउट को फेस करेंगे तो नो डाउट जैसे ही डाउट आएगा आप उस पर थोड़ा दिमाग लगाएंगे, maybe five minutes, ten minutes, fifteen minutes, आपसे डाउट solve नहीं हुआ, कोई बात नहीं, उस डाउट को अपने दिमाग में रखिए, लीव दैट क्वेश्चन, आप उस क्वेश्चन को छोड़ दीजिए और आगे बढ़िए, आपको समय बर्बाद नहीं करना। आपने दस पंद्रह मिनट उसको दे दिए यार, उसका सोल्यूशन दो मिनट के अंदर आना था या तीन मिनट के अंदर आना था, आप उसके फाइव टाइम्स टाइम ऑलरेडी दे चुके हो। अब उसको आप टाइम देना वहां बंद करो और आप अपने फर्दर क्वेश्चंस को solve करने की कोशिश करो। अच्छा, maybe next day, next day मतलब जब हमारा दिमाग उस क्वेश्चन से बिल्कुल हट चुका हो, अगले दिन याद करिए यार एक हम कल क्वेश्चन solve कर रहे थे, उसमें एक डाउट आया था, हम आज उसको एक बार और ट्राई करते हैं। तो मतलब एक डिफरेंट मोमेंट पर ट्राई करना है। वो मोमेंट में कम से कम एक दिन का गैप होना चाहिए, दो दिन का गैप हो और अच्छी बात है। तो सिमिलरली अगर दूसरे अटेम्प्ट में भी वो क्वेश्चन solve नहीं होता है आपसे, कोई बात नहीं, अभी भी वो डाउट आपके दिमाग में, उसको टिक मार्क कर लीजिए। Maybe another one day और टू डेज के बाद उसको एक बार और हिट करने की कोशिश करिए कि बेसिक फंडामेंटल क्लियर है, ये डाउट हमारा है, क्यों नहीं solve हो रहा है। और आप देखेंगे जब इस तरह से आप डिफरेंट डिफरेंट मोमेंट्स पे उसी डाउट पे तीन अटेम्प्ट देंगे तो आपसे सेवेंटी टू एटी परसेंट आपके डाउट आप खुद ही solve कर लोगे। और जब ये ऐसा होने लगेगा माय डियर, आप देखोगे कि सेवेंटी टू एटी परसेंट, अरे यार मेरा डाउट था, टीचर से हमने पूछा ही नहीं और हमने खुद ही solve कर लिया, बस थोड़ा सा उस डाउट को हमने समय दिया है कि ठीक है हमको एक दिन में नहीं पूछना, हम तीन चार दिन में उसको दो तीन अटेम्प्ट देंगे, उसके बाद नहीं, नहीं solve होता तो हम टीचर से पूछेंगे। तो जब आपके इस प्रोसेस में सेवेंटी टू एटी परसेंट डाउट आपके खुद ही solve होने लगेंगे, आपका लेवल ऑफ कॉन्फिडेंस लेवल ये शूट होगा।
ध्यान रखिएगा, जब आप कोई भी डाउट एक टीचर के माध्यम से solve करते हैं और टीचर उसको आपको समझाता है उस डाउट का सोल्यूशन माय डियर, तो आपका जो कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ता है वो मात्र 10% बढ़ता है। क्योंकि वो आपके लिए एक, एक सिंपल सा क्वेश्चन, क्लास का क्वेश्चन हो जाता है कि टीचर ने भाई 10 क्वेश्चन कराए थे, 11वां करा दिया। लेकिन जब वही डाउट आप अपने लेवल से solve करते हो, आपका डाउट और आप ही ने उसमें समय दिया डिफरेंट डिफरेंट मोमेंट्स पे और वो डाउट solve हुआ, आपके कॉन्फिडेंस लेवल में टेन, टेन परसेंट नहीं एट्टी परसेंट का मूवमेंट है, 8 टाइम्स मोर कॉन्फिडेंस लेवल आपका इंक्रीज होता है my dear when you are going to solve your own doubts. तो it's my personal suggestion to all of you, हर बच्चे के लिए सजेशन है कि डाउट है तो उसके साथ जीना सीखो, उसको सस्टेन करो, इमीडिएटली solve करवाने की कोशिश किसी से मत करो, किसी फ्रेंड को अप्रोच मत करो, किसी टीचर को अप्रोच मत करो, कम से कम उसे 3 अटेम्प्ट दीजिए माय डियर। मैंने 3 अटेम्प्ट्स का नाम लिया है यहाँ पर, तो 3 अटेम्प्ट उसको अलग-अलग समय पे देने चाहिए और मिनिमम इन अटेम्प्ट्स में भी एक दिन का टाइम इंटरवल होना चाहिए। उसके बाद अगर वो डाउट solve नहीं होता है then you should refer your friend और योर सीनियर और your teacher, whosoever it is. तो दोस्तों आई थिंक आपको ये हमारी टिप दी हुई टिप बड़ी पसंद आई होगी और आप इसको फॉलो करिए और मुझे कमेंट बॉक्स में लिखिएगा कि आपको कैसी लगी और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करिए। हम लोग हर एक प्लेटफॉर्म पे मौजूद है माय डियर, टेलीग्राम चैनल भी है, फेसबुक पेज भी है, इंस्टाग्राम पे भी है और यूट्यूब चैनल तो आप देख ही रहे हैं। और हमारे साथ बने रहिए, हम इसी तरह के छोटे-छोटे वीडियोस आपके लिए लाते रहेंगे जिसको अगर आप अप्लाई करेंगे तो आपकी जो लर्निंग एबिलिटी है, जो कैपेबिलिटी है, जो स्ट्रेंथ है, वो बिल्कुल ये शूट करेगी माय डियर। कहां से आप कहां पहुंचेंगे, लेकिन उसके लिए आपको इन सभी चीज़ों को फॉलो करना है और हमारे साथ बने रहिए। जय हिंद, नमस्कार।